दोस्तों, अगर आपका भी आधार कार्ड खो गया है और आपके पास कुछ भी नहीं है, ना ही आपका आधार कार्ड है, ना ही आपके आधार कार्ड का नंबर है आपके पास, ना ही उससे जुड़ा हुआ मोबाइल नंबर है और ना ही जो स्लिप मिली थी आपको आधार कार्ड बनाते समय वो है, आपके पास कुछ भी नहीं है, तो कैसे आप सिर्फ अपने नाम की मदद से अपने आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को दो तरीका बताने वाला हूं। अगर आपके आधार से जुड़ा हुआ मोबाइल नंबर आपके पास है फिर कैसे आप अपने आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हो, और अगर आपके आधार कार्ड से कोई भी मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ नहीं है फिर आप कैसे अपने आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हो सिर्फ अपने नाम की मदद से। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। और आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को आधार कार्ड डाउनलोड करने का बिना किसी प्रूफ के पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं। तो वीडियो को जल्दी से एक लाइक कर दीजिए और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों इससे मेरे को मोटिवेशन मिलता है और आगे मैं अच्छी अच्छी वीडियोज बनाता रहूंगा। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सिर्फ नाम से आधार कार्ड डाउनलोड करने के लिए आपको सबसे पहले कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। जो भी ब्राउज़र आपके फ़ोन में हो या फिर लैपटॉप में हो, कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। मैं यहाँ पे गूगल क्रोम का यूज कर रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद आपको क्या करना है, ये जो सर्च का ऑप्शन दिख रहा है इसमें सर्च आपको करना है उदय। मैं आपको यहाँ पे लिख के दिखा देता हूँ उदय। आप यहाँ पे देख सकते हो, आपको उदय सर्च करना है और इंटर कर देना है। अब जैसे ही आप उदय सर्च कर दोगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो सबसे ऊपर ही आपको एक वेबसाइट दिख जाएगा उदय। आपको इस पर क्लिक करना है और जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आधार कार्ड की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो यहाँ पे खुल जाएगी। अब दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है। जो भी लैंग्वेज आपको अच्छा लगे वो आप सिलेक्ट कर सकते हो। मैं अभी यहाँ पे इंग्लिश सेलेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। इंग्लिश सेलेक्ट करने के बाद आपको ये यहाँ से कट कर देना है और उसके बाद आपको जो माई आधार का सबसे पहला ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे, इस पर आपको क्लिक करना है, या फिर आप जब कर्सर इस पर ले जाओगे तो अपने आप ही ऐसा एक पेज सा ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आप जैसे ही नीचे आओगे यहाँ पे, तो यहाँ पे आप देख सकते हो lost of forgotten E I D और यू आई डी, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। आप ध्यान से देख लीजिए और एक एक स्टेप ध्यान से देखिए, क्योंकि दोस्तों पहले मैं आप सभी को बताऊंगा कि आपके आधार कार्ड में अगर मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ है फिर आप अपने आधार कार्ड को निकालना चाहते हैं, खोए हुए आधार कार्ड को, तो कैसे निकाल सकते हैं, और अगर आपके पास वो मोबाइल नंबर भी नहीं है तो आप कैसे निकाल सकते हैं। तो आपको इस पर क्लिक कर देना है और जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो सिलेक्ट बारह डिजिट आधार नंबर, अट्ठाईस डिजिट इनरोलमेंट आईडी। तो आपको अपना आधार नंबर निकालना है, तो पहले से आधार नंबर पे सिलेक्ट होके आएगा तो आपको इस पर सिलेक्ट रहने देना है। उसके बाद ऊपर आपको नाम लिखना है और नाम लिखने के बाद उसके नीचे आपको लिखना है आपके आधार कार्ड से जुड़ा हुआ मोबाइल नंबर, क्योंकि आप अभी अपने आधार वाले जुड़े हुए मोबाइल नंबर से निकालना चाहते हो तो आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर लिखना है। अगर वो नंबर आपके पास नहीं है तो आगे मैं आपको बताऊंगा कि फिर आपको कैसे अपना आधार कार्ड नंबर निकालना है और आधार कार्ड डाउनलोड करना है।
तो आपको यहाँ पे जल्दी से अपना नाम लिख लेना है और यहाँ पे मोबाइल नंबर लिख देना है। तो जल्दी से मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, उसके बाद आगे का प्रोसेस आपको बताता हूँ। ये देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पे अपना नाम, उसके नीचे अपना मोबाइल नंबर जो आधार कार्ड से जुड़ा हुआ था वो, और यहाँ पे अपना कैप्चा लिख दिया है। इसके बाद आपको क्या करना है, सीधे जो सेंड ओटीपी का बटन दिख रहा है इस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप सेंड ओटीपी वाले बटन पे क्लिक करोगे तो आपके मोबाइल नंबर पे एक सिक्स डिजिट का ओटीपी आ जाएगा आधार की तरफ से। तो वो ओटीपी आपको क्या करना है, यहाँ पे लिख देना है। तो जल्दी से मैं वो ओटीपी भी लिख देता हूँ, आपको मैं मैसेज में भी शो कर दूंगा कि कैसा ओटीपी आएगा आपके पास, ठीक है। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पे ओटीपी भी लिख दिया। ओटीपी लिखने के बाद आपको सिंपली क्या करना है, सबमिट वाले बटन पे क्लिक करना है। और जैसे ही आप सबमिट वाले बटन पे क्लिक करोगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो योर आधार नंबर इतना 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 is sent your register mobile number. आपके मोबाइल नंबर पे एक और मैसेज आएगा जिसमें कि आपका आधार नंबर लिखा हुआ आएगा, पूरा बारह डिजिट का आपका आधार नंबर लिखा हुआ आ जाएगा। वो भी मैसेज मैं आपको डिस्प्ले पे शो कर दूंगा, जिससे कि आपको कंफर्म हो जाए कि ओटीपी मतलब आपका जो आधार नंबर है वो कैसे लिख के आएगा, ठीक है। तो जब आपके मोबाइल नंबर पे तुरंत के तुरंत आपका आधार नंबर आ जाएगा, कभी कभी दोस्तों पाँच दस मिनट टाइम भी लग जाता है, तो आप वेट कर लेना, ठीक है। अगर ना आए तो दोबारा से सेम प्रोसेस करना आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद जब आपका आधार नंबर आपके मोबाइल पे आ जाएगा, मैसेज में आ जाएगा, तो उसके बाद दोबारा से आपको इसी वेबसाइट पे आना है और इसी ऑप्शन पे जाना है और आपको एक ऑप्शन मिल जाता है डाउनलोड आधार का, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे एक लॉगिन का बटन मिलेगा। लॉगिन के बटन पे क्लिक करिए और जो मैसेज में आपका आधार नंबर आया है उसको यहाँ पे लिख दीजिए, ठीक है। और यहाँ पे नीचे इसका कैप्चा लिख दीजिए और सेंड ओटीपी पे क्लिक कर दीजिए। तो जल्दी से मैं ये कर देता हूँ, उसके बाद आगे का प्रोसेस आपको बताता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पे अपना आधार नंबर और कैप्चा लिख दिया है जो भी मेरे मोबाइल पे आया था। फिर आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना है और जैसे ही आप सेंड ओटीपी पे क्लिक करोगे तो आपके मोबाइल नंबर पे एक नया ओटीपी आएगा सिक्स डिजिट का, वो ओटीपी आपको यहाँ पे दोबारा से लिख देना है। दोस्तों पहले जो आपका ओटीपी आया था वो आया था आपका आधार कार्ड नंबर निकालने के लिए, और अब जो ओटीपी आएगा वो आएगा आपके आधार कार्ड को डाउनलोड करने के लिए। तो जो भी ओटीपी आपके मोबाइल फ़ोन पे आता है जल्दी से आपको इसको यहाँ पे लिख देना है। तो ये देखिए दोस्तों, मेरे मोबाइल पे जो भी ओटीपी आया मैंने यहाँ पे लिख दिया और लिखने के बाद आपको क्या करना है, लॉगिन वाले बटन पे क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप लॉगिन वाले बटन पे क्लिक करोगे तो ये देख सकते हो दोस्तों आपका आधार लॉगिन हो चुका है और यहाँ पे जो है आपका आधार कार्ड शो हो जाएगा। ये जो छोटा सा बटन दिख रहा है ये देखो आपका आधार कार्ड शो हो जाएगा और ये फ्लिप पे क्लिक करोगे तो आपके बैक का आधार कार्ड शो हो जाएगा, ठीक है। और इसके बाद अगर आप इसे डाउनलोड करना चाहते हो तो आपको एक डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाता है, डाउनलोड आधार, इस पर आपको क्लिक करना है और इस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो नीचे की तरफ आप यहाँ पे देख सकते हो आपकी डिटेल दिख जाएगी और यहाँ डाउनलोड पे क्लिक करके आप अपने आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हो। तुरंत के तुरंत आपका आधार कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद जैसे ही आप इसको ओपन करोगे तो इसमें दोस्तों पासवर्ड मांगता है, तो कई लोग कंफ्यूज रहते हैं कि पासवर्ड में क्या देना है। तो मैं आप सभी को बता दूं दोस्तों, पासवर्ड में आपके नाम के आगे का चार अक्षर कैपिटल लेटर में और डेट ऑफ बर्थ का लास्ट का जो ईयर है वो, जैसे कि मान लीजिए मेरा नाम है अंशु, तो मैं यहाँ पे अपने नाम का आगे का चार अक्षर कैपिटल में लिखूंगा ए एन एस एच और जो भी मेरा डेट ऑफ बर्थ है उसके लास्ट का ईयर, जैसे कि मान लीजिए मेरा डेट ऑफ बर्थ है 2002, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा जो 2002 बिना स्पेस दिए, ठीक है। तो जैसे ही आप यहाँ पे लिख दोगे तो आपका आधार कार्ड लॉगिन हो जाएगा, ओपन हो जाएगा और फिर उसे आप डाउनलोड करके अपने मोबाइल फ़ोन में सेव कर सकते हो, या फिर अगर आप उसे चाहो तो किसी भी साइबर कैफे से जाके प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हो। तो दोस्तों ये तो वो प्रोसेस हो गया, अगर आपके पास आधार कार्ड से जुड़ा हुआ मोबाइल नंबर है फिर आप इस तरीके से निकाल सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपके पास कुछ भी नहीं है, आपके आधार कार्ड से जुड़ा हुआ मोबाइल नंबर भी अगर आपके पास नहीं है, तो इस केस में दोस्तों आपको क्या करना है, उन्नीस सौ सैंतालीस पे कॉल कर लेना है और उन्नीस सौ सैंतालीस पे कॉल करके आपको नौ नंबर दबाना है, जिससे कि आपकी बात कस्टमर केयर से होने लगेगी। और जब आपकी बात आधार कार्ड के कस्टमर केयर से हो तो आप उनसे ये कहिए कि आपका आधार कार्ड खो गया है और आपके पास कुछ भी नहीं है, ना ही आपके पास इनरोलमेंट आईडी है, ना ही इनरोलमेंट पर्ची है, ना ही उससे जुड़ा हुआ मोबाइल नंबर है। तो इस केस में दोस्तों वो क्या करेंगी, आपसे आपकी डिटेल पूछेंगी, जैसे कि आपका नाम, आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका एड्रेस, आपके फादर का नाम और आपका पिन कोड, और इन सब चीज़ों को लेके वो आपका इनरोलमेंट आईडी आपको निकाल के दे देंगी और उस इनरोलमेंट आईडी से आप बहुत ही आसानी से अपना आधार कार्ड नंबर निकाल सकते हो और फिर किसी भी साइबर कैफे पे जाके आप अपने आधार नंबर से अपना आधार कार्ड निकलवा सकते हो। तो दोस्तों अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो आप इस तरीके का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके बाद अगर आपको कुछ समझ नहीं आता या फिर आपकी बात कस्टमर केयर से नहीं हो पाती है, आपको कोई परेशानी आती है तो आप मेरे को कमेंट करके बता सकते हैं, मैं आपका आधार कार्ड निकलवाने में आपकी मदद कर दूंगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और अगर आपको कुछ समझ में ना आया हो तो कमेंट करके जरूर बताइएगा और साथ में ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि आगे भी मैं आपको ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो देता रहूंगा। चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।